Friends, welcome to my channel Medihut. And आज हम बात करने वाले हैं एक कंपोजिशन के बारे में जिसका नाम है cholecalciferol. ये आपको सिरप या नैनोसोट आता है किसका, या सैचेट की फॉर्म में या कैप्सूल की फॉर्म में, मतलब चारों ही फॉर्म में आपको ये अवेलेबल हो सकता है। वो डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि डॉक्टर आपको कैप्सूल की फॉर्म में लिख रहा है या सैचेट की फॉर्म में लिख रहा है या नैनोसोट की फॉर्म में आपको डॉक्टर सजेस्ट कर रहा है। तो बेसिकली आज हम इसके बारे में सब कुछ जानेंगे, क्या इसके यूजेज़ हैं, क्या डोज है एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं इसके बारे में। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक कर लें। वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, इससे होगा क्या, हमारी आने वाली सारी वीडियोज़ आपके पास आसानी तक पहुंच सकेंगी, जिससे कि आपको दवाइयों की सही जानकारी मिल सके और हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, हमें भी आगे वीडियो बनाने की इच्छा होती है कि आपके लिए हम कुछ और नई दवाइयों के बारे में रिसर्च करके आपको दवाइयों की सही जानकारी दें। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अब चलिए शुरू करते हैं हम cholecalciferol के बारे में, क्या इसके यूजेज़ हैं, क्यों डॉक्टर इनको लिखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले cholecalciferol जो है हमारा एक तरीके का vitamin D3 होता है, या vitamin D3 बोल लो या cholecalciferol, दोनों ही सेम ही चीज़ होती है, ठीक है ना। और अगर हम बात करें इसके यूजेस के बारे में तो सबसे पहला इसका यूज़ जो है हम Bone Health में करते हैं। यानी कभी-कभी क्या होता है कि हमारी बोन, ये एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि ये छोटे बच्चे यानी न्यू बॉर्न बेबी से लेके मतलब ओल्ड एज किसी भी एज तक के पेशेंट को ये सिरप, कैप्सूल और सैचेट तीनों ही फॉर्म में हो सकता है। तो डॉक्टर के ऊपर सजेस्ट है कि बच्चों को सिरप की फॉर्म में लिख रहा है या अगर कोई बड़ा है तो उसको सैचेट दे रहा है या कैप्सूल दे रहा है, तो वो हो सकता है, डिपेंड अलग अलग। तो बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको Bone Health के पर्पज़ से लेते हैं। क्या होता है कि अगर न्यू बॉर्न बेबी की बात करें तो उनके अंदर बोन थोड़ी कमज़ोर होती है, या ओल्ड एज में जो पेशेंट होते हैं या किसी वजह से एक्सीडेंट वगैरह की केस में क्या हो जाता है कि बोन का फ्रिजाइल नेचर का हो जाना या बोन के अंदर फ्रैक्चर वगैरह आ जाना, तो उस कंडीशन में डॉक्टर आपको ये सजेस्ट कर सकता है। बेसिकली क्या होता है, ये calcium एब्जॉर्बर होता है, यानी हमारी जो हमारी बोन होती है उसके अंदर calcium को प्रोवाइड कराता है। और जो है ये हमारा immune system को भी बढ़ाता है, यानी बूस्ट करता है, जिससे हमारे छोटे-छोटे आसपास जो बैक्टीरिया हो, बैक्टीरिया वायरस होते हैं उनको किल करने में हेल्पफुल हमारे होती है। जो मतलब बॉडी के अंदर इम्यून पावर बढ़ा देगा तो आसपास जो छोटे-मोटे बैक्टीरिया होते हैं तो उससे हमारी बॉडी को कोई इफेक्ट नहीं होता है। और जो है अगर किसी पेशेंट को हार्ट से रिलेटेड दिक्कत है उसके लिए भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा गया है इसका। अगर हम vitamin D3 लेते हैं तो ये हार्ट से रिलेटेड दिक्कत भी काफ़ी कम देखने को मिलती हैं। और जो है ये Muscle Strength में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। जो लोग ज़्यादातर एक्सरसाइज वगैरह करते हैं या जिम वगैरह जाते हैं, उनके लिए भी काफ़ी अच्छी देखा गया है कि Muscles Strength में भी प्रोवाइड करता है। और ये हमारा वेट को भी मैनेजमेंट करने में मदद करता है, यानी वेट को भी इंक्रीज़ करता है। और अगर स्किन से रिलेटेड कोई दिक्कत है, मतलब स्किन के अंदर फंगल इन्फेक्शन वगैरह हो जाते हैं, तो उस पर्पस में भी हम दे सकते हैं, क्योंकि ये स्किन को भी काफ़ी नेचुरल नेचुरल रूप से प्रोवाइड कराता है, जिससे कि हमारी स्किन भी एकदम सॉफ्ट स्किन की तरह दिखती है। और Autoimmune Disease की कंडीशन में भी डॉक्टर आपको ये सजेस्ट कर सकता है। Autoimmune Disease क्या होती है कि जिसके अंदर हमारी जो इम्यून सेल होती है वो हमारी खुद की ही सेल को नुकसान पहुंचाने लगती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर भी आपको ये सजेस्ट कर सकता है। तो मैंने इसके आपको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ बताने की कोशिश करी है। अगर कोई एक आधा यूज़ रह भी जाता है तो आप नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा कि आप इसके अंदर इसको ले सकते हैं या नहीं ले सकते। और अगर हम बात करते हैं डोजेस के बारे में कि इसकी डोज कितनी कितनी लेनी चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि डोज जो है ये according to age and according to weight अलग अलग वेरी करता रहता है। अगर ये जो है डॉक्टर छोटे बच्चों को लिख रहा है तो इसके नैनो शॉट क्या आते हैं जो कि ज़्यादातर हफ्ते में एक बार ही लेने होते हैं, और डॉक्टर अपने हिसाब से इनको हफ्ते में एक बार या दो बार भी दे सकता है। अगर हम बात करते हैं कैप्सूल्स के बारे में या सैचिट के बारे में, तो सैचिट का भी यही है कि डॉक्टर हफ्ते में एक बार ही देते हैं वैसे जनरली। अगर किसी को कोई ज़्यादा ही दिक्कत है तो उस कंडीशन में डॉक्टर आपको एक या दो बार भी हफ्ते में दे सकते हैं। तो मैंने आपको इसकी यूजेस बता दी, डोज बता दी। अगर हम बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में, साइड इफ़ेक्ट कोई इतने ज़्यादा नहीं है, साइड इफ़ेक्ट कुछ ही देखे गए हैं, जैसे कि क्या हो सकता है, हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है, स्टोमच अपसेट हो सकता है, या फिर वॉमिटिंग की स्थिति हो सकती है, या नोज़े की कंडीशन भी हो सकती है। और कोई इसके इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आपको वीडियो में कुछ भी चीज़ पूछनी है तो आपको जो स्क्रीन पर ये नंबर दिखाई दे रहा है आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या आप मेरे को व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, मैं आपका वहाँ पे रिप्लाई कर दूँगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। I hope you like this video. Thank you for watching this video.